Hello and good evening everyone. So again we are connected to discuss Nifty technical levels. सबसे पहले बात करते हैं आज nifty ने बेसिकली किया क्या है। Let's discuss about this first. तो आज मार्केट जो है वो गैप अप ओपनिंग हुआ, गैप अप अच्छा खासा खुला, पिछले दिन के हाई को ब्रेक करता हुआ ही बाज़ार दिखाई दिया ओपनिंग के ओपनिंग के टाइम पे। और उसके बाद जो है बाज़ार काफ़ी कंसोलिडेशन पीरियड में रहा और करीबन दो बजे के आसपास बाज़ार में एक छोटा सा फॉल देखने को मिला and then Nifty bounce back again and close near day high, right. So point is, देखिए nifty का गैप अप ओपनिंग होना it's it it was not miracle. Basically global cues जो हैं वो थोड़े पॉजिटिव थे। अगर हम डाउ जोन्स और नैस्डैक की पोजीशन देखें फ्राइडे इवनिंग की, तो वो एक परसेंट के लगभग जो है पॉजिटिव से पॉजिटिव रहे, तो उसका कुछ इम्पैक्ट देखने को मिला, राइट। उसके अलावा जो है आ, मार्केट ने आज कुछ खास मोमेंटम तो नहीं दिया। करीबन बाज़ार खुलने के बाद चार घंटे तक बाज़ार जो है वो एक ही पैटर्न पे काम करता रहा, कंसोलिडेशन पीरियड में काम करता रहा। अगर आप देखें यहाँ पे ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, लेट मी शो यू. तो अगर आप देखेंगे तो इसी कंसोलिडेशन पीरियड में पूरा दिन मार्केट जो है वो काम करता रहा। ये कंसोलिडेशन पीरियड था, तो बड़े टफ तरीके से मार्केट ने ये कंसोलिडेशन पीरियड को थोड़ी देर के लिए ब्रेक किया और वापस से मार्केट जो है वो बाउंस बैक किया। सो दो बजे के आसपास फॉल आया था और करीबन पंद्रह मिनट ही रहा ये फॉल और उसके बाद वापस से बाज़ार जो है बाउंस बैक कर गया। ओवरऑल nifty में अभी स्पेसिफिकली कहना बड़ा मुश्किल है कि बाज़ार जो है वो किस तरफ जाने के मूड में है, बिकॉज ग्लोबल क्यूज़ या काइंड ऑफ कोई अदर इंडिकेटर की अगर मैं बात करूँ तो अदर इंडिकेटर में कुछ इस तरह का मोमेंटम अभी बाज़ार में दिखाई नहीं दे रहा है। कुछ एक्सपायरी नियर बाय होने की वजह से भी जो है, अभी वीकली एक्सपायरी की बात कर रहा हूँ, वीकली एक्सपायरी नियर बाय होने की वजह से जो है बाज़ार में कोई ज़्यादा उथल पुथल अभी दिखाई नहीं दे रही है। तो अगर मैं बात करूं बाज़ार के लॉन्ग रन के बारे में तो बुलिश ही है लॉन्ग रन में मार्केट, बिकॉज 200 ईएमए के ऊपर अभी भी बाज़ार बना हुआ है, ठीक है। ये एक नो डाउट अगर आप आ, लंबे सिनेरियो के सिनेरियो के लिए अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स को बाज़ार में बनाए हुए हैं तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे मार्केट कहीं पे भी अभी ट्रेड कर रहा हो, it doesn't matter. Long run में अभी हाल फिलहाल जो बाज़ार के क्यूज़ हैं, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंगली बाज़ार आपको डेफिनेटली पैसा देगा। और स्पेसिफिकली अगर मैं कुछ स्टॉक्स की बात करूँ तो नो डाउट बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जो मार्केट नेगेटिव होने के बावजूद भी पॉजिटिव रहते हैं और बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जो मार्केट पॉजिटिव होने के बावजूद और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म करते हैं। सो, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे थोड़ा सा डिटेल में। मार्केट शॉर्ट टर्म की अगर बात करूँ तो साइडवेज है, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। अगर आप देखें तो आ, ये दो ट्रेडिंग सेशन करीबन करीबन एक जैसे रहे। उसके बाद बाज़ार ने फिर डिप दिया, डिप देने के बाद बाज़ार फिर ऊपर से नीचे आया और फिर उसके बाद आज गैप अप ओपनिंग तो ज़रूर की, लेकिन बाज़ार जाते हुए नीचे क्लोज करके गया। सो, बाज़ार में मतलब इस तरह का कुछ भी इस तरह, अगर हम स्पेसिफिकली किसी लेवल की बात करें तो ऐसा कुछ भी लेवल निकल के नहीं आ रहा है कि हम बोले कि बाज़ार यहाँ से अभी 200 300 पॉइंट ऊपर चला जाएगा या nifty यहाँ से बीस हज़ार दो सौ क्रॉस कर जाएगी या nifty यहाँ से उन्नीस हज़ार पाँच सौ ब्रेक कर जाएगी। इस तरह का अभी कुछ भी क्यूज निकल के नहीं आ रहा है मार्केट से। मेजर सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो उन्नीस चार सौ नब्बे का मेजर सपोर्ट लेवल है nifty में, जो काफ़ी अच्छा बाज़ार ने मेंटेन किया हुआ है। और इसके आसपास अगर आपको बाज़ार दोबारा दिखाई भी देता है तो वहाँ से आप एक जो है दो सौ ढाई सौ पॉइंट की रिकवरी फिर से देख सकते हैं। तो इस ये एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट रहेगा। यहाँ पे बाज़ार अगर दोबारा जो है आपको धीरे धीरे आता हुआ दिखाई देता है तो यहाँ इसके आसपास जो है इस लेवल के आसपास बाइंग बना सकते हैं for the short term period के लिए। और डेफिनेटली मार्केट वहाँ से आपको निराश नहीं करेगा, कुछ ना कुछ आपको देके जाएगा। FII की बात करें तो दो सौ तिरसठ करोड़ की कैश सेगमेंट में जो है बाइंग है। कुछ भी खास ऐसा नहीं है इसमें डिस्कस करने वाला, कुछ भी ऐसा नहीं है। DII देखिए 112 करोड़ का बाइंग सिर्फ, ठीक है। तो ये बिल्कुल जो है डेटा बिल्कुल नेग्लेक्ट करने वाला डेटा है, कुछ भी नहीं है इसमें डिस्कस करने वाला ऐसा। उसके अलावा अगर मैं बात करूं, उसके अलावा अगर हम बात करें आज आ, मार्केट में वॉल्यूम्स की भूमिका क्या रही है, वॉल्यूम्स माइनस आठ परसेंट। और देखिए हमने कल जो वॉल्यूम नोट किए थे that that is minus fifty two percent, तो काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम डिक्रीज हो गए और मार्केट आज काफ़ी ऊपर गैप अप ओपनिंग के साथ खुला। तो वॉल्यूम और मार्केट प्राइसिंग का जो है अगर मैं बात करूँ वो कहीं पे भी मैचिंग नहीं हो रहा है। उसके अलावा ओपन इंटरेस्ट की अगर बात करें तो वो एक डेढ़ परसेंट के बीच में खेल रहा है, इसमें भी कुछ भी ऐसा निकालने वाला नहीं है। तो कल का क्लोजिंग दोस्तों उन्नीस सात सौ चालीस था और आज का क्लोजिंग उन्नीस आठ सौ ग्यारह का nifty का हुआ है। तो इसमें कुछ इतना बड़ा यहाँ पे कुछ भी गैप अप या गैप डाउन नहीं है क्लोजिंग में, क्लोजिंग की बात कर रहा हूँ। तो एज ऑफ now आ, मैं फिर से वही रिपीटेड स्ट्रेटेजी पे जाऊंगा, फिर से वही लेवल्स की बात करूंगा। आ, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ हमने क्या डिस्कशन किया था कल के वीडियो में। हमने डिस्कशन किया था कि अगर मार्केट गैप अप खोला तो उन्नीस आठ सौ के पास ऊपर हायर लेवल देखने को मिल सकता है, उन्नीस छः सौ अस्सी डाउन साइड पे देखने को मिल सकता है। तो अगर मैं आज के ट्रेडिंग सेशन की बात करूं तो हायर साइड पे उन्नीस आठ सौ पचास बाज़ार ने दिखाया, राइट। और डाउन साइड पे अगर बात करूं तो उन्नीस सात सौ सत्तर का लो के आसपास हमें बाज़ार जो है ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया। सो ओवरऑल सिचुएशन अगर आप देखोगे ना, हाई, डे हाई से लेके डे लो तक की, तो वो 90 पॉइंट की सिचुएशन है। और मैंने कल भी अपने वीडियो में बोला था कि अगर आपको nifty 100 पॉइंट नीचे काम करता हुआ दिखाई देता है डे, डे हाई से, तो वहाँ पे बाइंग बनाइए। डे लो से अगर आपको 100 पॉइंट nifty प्लस दिखता है तो वहाँ से आप सेलिंग कर सकते हो। नो डाउट nifty की अगर मैं बात करूँ तो वो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ दे के जाएगा, ठीक है। बीच में काम करने का कोई फ़ायदा नहीं है, बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं है बीच में काम करने का, फंसने वाली बात हो जाएगी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं आज के कुछ ऐसे स्पेसिफिक स्टॉक्स जिन्होंने ठीक ठाक परफॉर्म किया बाजार में, Reliance industry, H D F C bank, I T C, Bajaj finance और इन्फोसिस ठीक ठाक प्रदर्शन रहा, बढ़िया ग्रीन में क्लोज हुए हैं। और अगर मैं रेड क्लोजिंग की बात करूं तो L and T, Tata Motors, T C S, IndusInd bank और U P L, these stocks closed in red. So दोस्तों अगर मैं इंडेक्स की बात करूं, niftybank, nifty mid cap, nifty next, nifty hundred, nifty two hundred, niftyfifty, तो ये करीबन आधा परसेंट के लगभग जो है ग्रीन में क्लोज हुए हैं, ऊपर क्लोज हुए हैं। तो slightly bullish, I would say positive, slightly positive, right trend, but not we can't say here कि ये कंटिन्यूशन पैटर्न रहेगा, अभी ऐसा कुछ भी नहीं है, कहना बहुत मुश्किल है, राइट। उसके अलावा अगर हम बात करें ग्लोबल क्यूज़ की, तो आज भी यूरोपियन मार्केट के हाल थोड़े ठीक ठीक से ही हैं, बट नेगेटिव नहीं है एटलीस्ट, राइट। और अगर मैं बात करूं डाउ जोन्स और नैस्डैक, अभी डाउ जोन्स जो है वो करीबन आधा परसेंट के लगभग ऊपर जा रहा है और नैस्डैक जो है वो फ्लैट खड़ा है, उसमें कोई खास चेंजेस नहीं दिखाई दे रहा है। तो ग्लोबल क्यूज़ हाल फिलहाल की अगर मैं बात करूं तो वो मिक्स एंड मैच है, कुछ ज़्यादा बड़ा ऊपर ऊपर नीचे नहीं दिख रहा है। तो मुझे भी nifty में ऐसा ही कुछ दिखाई दे रहा है। आ, तो पिछले दिन के हाई लो पे काम करना सबसे बढ़िया बेस्ट तरीका रहेगा। पिछले दिन के हाई के पास nifty को सेल कर सकते हो, यानी कि आज के हाई के पास, और आज के लो के पास nifty में बाइंग बना सकते हो, यानी कि साढ़े सात सौ के नीचे। तो कल के लिए मंत्रा यही रहेगा, प्रीवियस डे हाई लो पे काम कीजिए, sell on previous day high, buy on previous day low.
और वहाँ से आपको 40-45 पॉइंट nifty में आपको देखने को मिल जाएंगे। Now come to the Excel कि हम क्या ऐड ऑन करने वाले हैं आज। तो nifty आउटलुक की बात करें, overall the trend is sideways, again वही लिख रहा हूँ, इसमें कोई बदलाव मुझे नहीं दिखाई दे रहा है। Buy on dip and sell on rise, ये स्ट्रैटेजी रखिए, बेस्ट है अभी, <clears throat> राइट। और अगर मैं गैप डाउन ओपनिंग की बात करूँ, इफ़ मार्केट अगर वो गैप डाउन ओपनिंग करता है कल nifty, तो क्या लेवल देखने को मिल सकते हैं? देखिए <clears throat> करीबन 810 के पास क्लोजिंग दिया है, उन्नीस आठ सौ दस के पास। तो अगर मार्केट डाउन खुला तो तब भी बाज़ार जो है अप साइड में अगर मैं बात करूँ उन्नीस आठ सौ चालीस आज का हाई फिर शायद ही तोड़े मार्केट। और डाउन साइड पे अगर हम बात करें तो उन्नीस छः सौ अस्सी का लेवल देखने को मिल सकता है आपको। ओपन गैप अप, अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग करता है तो क्या लेवल, बिलीव मी अगर मार्केट 20-25 पॉइंट गैप अप ओपनिंग करता है तो मुझे फिर से वही लेवल दिखाई दे रहे हैं। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा आज का हाई तोड़ेगा मार्केट और डाउन साइड पे अगेन वही, राइट। अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग होता है तो क्या लेवल देखने को मिल सकता है? सो, अगर बाज़ार फ्लैट ओपनिंग होता है तो उन्नीस आठ सौ पैंतीस हायर साइड, उन्नीस सात सौ तीस डाउन साइड। सो ओवरऑल मुझे जो सिचुएशन अभी नज़र आ रही है मार्केट की उन्नीस साढ़े सात सौ, उन्नीस साढ़े आठ सौ ब्रॉडली अगर मैं पिक्चर देखूं तो। हाँ, अगर बड़ा, बहुत बड़ा massive gap up, massive gap down खुला तो बाज़ार, तो फिर सिनेरियो चेंज हो सकता है। Then we will discuss accordingly. And I would request to my viewers, if you are getting, uh, any kind of query, uh, during the market trading hours, you can connect me. You can connect me at my this number nine triple eight nine zero two three five three. Uh, right? You can speak with me. Uh, if you are carrying any kind of positions in Nifty, if you are, uh, uh, if, if you want, uh, if you want to share with me the, uh, your open positions in F&O, future and options, then please you may connect me. Uh, और, uh, definitely, uh, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको कोई बेटर सोल्यूशन दे पाऊँ। आपकी पोजीशन अगर कुछ लंबे समय से आपके, आ, आपकी पोजीशन जो है वो काफ़ी लंबे समय से अगर ब्लॉक पड़ी है तो। सो, दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। Keep watching my videos, keep, and, keep sharing also my videos, and request करना चाहूँगा कि प्लीज़ अपने व्यूज़ जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए मेरी वीडियो को लेके। और अगर आपको लगता है कुछ और भी ऐड ऑन करना चाहिए तो definitely I will do that accordingly. Thank you so much, have a great day, bye.